नमस्कार दोस्तों, tricky guru amitgupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए श्रृंखला परीक्षण के SSC में पूछे गए 10 ऐसे प्रश्नों को लेकर आया हूं जिन्हें हम ट्रिकी तरीके से सॉल्व करेंगे और आपको बताएंगे कि परीक्षा हॉल में आप अपने अमूल्य समय को कैसे बचा सकते हैं। तो आइए देखते हैं पहला प्रश्न। तो पहले अक्षर से पहले अक्षर की दूरी, फिर दूसरे से दूसरा, तीसरे से तीसरा, फिर पहले से पहला, दूसरे दूसरा, तीसरे तीसरा, ऐसे करते करते उसके बाद हम उत्तर तक पहुंचेंगे तो हमारा बहुत ही समय फालतू में चला जाएगा। तो हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, हमें सिर्फ पहले से पहला, पहले से पहला, पहले से पहला ऐसे कूद कूद के जाना है। यानी और एक विधि याद रखिए कि जहाँ से चलेंगे उस अक्षर को छोड़ के और जहाँ पहुँचेंगे उस अक्षर को लेकर काउंट करेंगे। इसको कह सकते हैं ले छोड़कर लेकर विधि। तो यानी कि यहाँ पे हम कहेंगे कि ए को छोड़कर गिनेंगे और सी को लेकर गिनेंगे। तो ए को छोड़कर गिने तो बी, ए को छोड़कर गिने तो बी सी यानी प्लस दो, और उसकी तरह से आगे बढ़े तो डी ई प्लस दो, ई है तो एफ जी प्लस दो। मैं ये लिख रहा हूँ आपको समझाने के लिए, परीक्षा हाल में ऑनलाइन परीक्षा में आपको लिखना बिल्कुल नहीं है, मन में ही आप सोच लेंगे। तो जी है तो प्लस दो करने से पहला अक्षर आपको प्राप्त हो जाएगा एच आई, यानी कि पहले खाली स्थान पे आई होना चाहिए। तो आई सिर्फ विकल्प सी में है और डी बी में है, यानी डी और ए कभी भी हमारा आंसर नहीं हो सकता है। तो अब हमें दूसरा अक्षर का पता करना पड़ेगा। एल और जे में माइनस में है, यानी कि हमें जब माइनस में हो तो आपको उल्टा एबीसीडी पढ़ने में दिक्कत होती है, आप गलत आंसर तक पहुंच सकते हैं। इसके लिए तरीका ये है कि जब माइनस में अक्षर रहे तो आप बाएं से दाएं न बढ़ करके दाएं से बाएं पढ़ेंगे तो आप प्लस में भी पढ़ने का आपको लाभ मिल जाएगा। तो इसलिए अब आपको करना यह है कि आप यहाँ से एफ है तो जी एच आई जे के एल, यानी कि दाएं से बाईं तरफ प्लस दो कह सकते हैं, यानी वास्तविकता में ये माइनस दो है, लेकिन आप अपनी सहूलियत के लिए यानी एफ में माइनस दो करेंगे तो हमें आंसर प्राप्त होगा। तो एफ में माइनस दो करेंगे तो एफ से पहले ई और ई से पहले डी आता है, यानी हमारा आंसर हो जाता है सी। या एक तरीका ये है कि अगर आपको वर्णमाला क्रम के अक्षरों की अक्षरों की संख्याएं पता है तो आप जानते होंगे एफ, ये जो एफ है ये छः नंबर पे आता है, तो छः में से दो निकालेंगे तो चार, और चौथा अक्षर होता है डी। तो फिर आप दूसरे खाली स्थान पर डी, सी और बी में से केवल सी में, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है सी। कई तरीके से प्रश्नों को सॉल्व किया जा सकता है, आपको जो भी अच्छा लगे। अब इस प्रश्न में देखिए, ए के बाद एक्स बहुत समय के बाद आएगा, यानी कि हम कह सकते हैं कि ये माइनस में है। तो माइनस में अगर मानेंगे तो हम सहूलियत के लिए बाएं से दाएं न पढ़ के दाएं से बाईं तरफ पढ़ेंगे। तो एक्स के बाद वाई, एक्स को छोड़ के हम लोग गिनना है वाई, वाई जेड ए, यानी हम कह सकते हैं माइनस तीन। जब भी हमें माइनस में पढ़ना रहे तो हम सहूलियत के लिए दाएं से बाएं पढ़ेंगे उसी तरह से यू है तो वी डब्ल्यू एक्स, यानी यहाँ भी माइनस तीन है। तो उसी तरह से किस अक्षर से हम चले कि हमें तीन प्राप्त हो जाए, या ओ से भी हम चलेंगे, ओ में माइनस तीन करेंगे तो हमें आंसर मिल सकता है। तो ओ में हम प्लस तीन करेंगे, चूंकि हम दाएं से बाएं चल रहे हैं तो वो है तो पी क्यू आर, यानी पहले खाली स्थान पे आर आएगा। तो जब यहाँ पर आर होगा तो अब आर से एस टी यू यहाँ पे प्राप्त हो जा रहा है, यानी ये बिल्कुल सही है। पहले खाली स्थान पे आर का मतलब बी और डी हमारा आंसर नहीं होगा। अब हमारा आंसर ए और सी में से ही कोई एक होने वाला है। तो अब हम अगला देख लेते हैं अक्षर एल है तो एम एन ओ, ये भी माइनस तीन है। ओ है तो पी क्यू आर, ये भी माइनस तीन है। तो हम किस अक्षर से चले कि हमारे तीन प्लस कर, चूंकि बाएं से दाएं चलने पर माइनस है, अगर दाएं से बाएं हम लोग चेक कर रहे हैं तो ये प्लस ही होगा, याद रखिए। बाएं से दाएं चल रहे हैं, अगर माइनस है तो दाएं से बाएं चलने पर प्लस प्राप्त होगा, अगर बाएं से दाएं चलने पर प्लस है तो दाएं से बाएं चलने पर माइनस होगा। इस बात को आप याद रखिएगा, यानी हमें माइनस तीन करना है। तो एफ अगर इधर से इधर चले तो ये प्लस तीन करेंगे, एफ है तो जी एच आई, किस विकल्प में दूसरे खाली स्थान पे आई है इन दोनों में, तो ए में, तो हमारा आंसर हो गया ए। अगला प्रश्न है, ए से हम एफ की दूरी देखेंगे। ए है तो बी सी, आपको अगर वर्णमाला क्रम याद है तब तो कोई दिक्कत नहीं, तो तब तो आप जान जाएंगे एफ में से यानी कि छह में से एक निकालने से पांच आता है। लेकिन अगर वर्णमाला क्रम नहीं याद है तो एक तरीका ये है कि आप दो दो का पेयर बना के अक्षरों को पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कितने का अंतर है। जैसे यहाँ पर मैं पढ़ के दिखाता हूँ आपको ए और एफ के बीच में कितने का अंतर है। तो ए से पढ़ेंगे तो ए से एफ में पढ़ेंगे तो ए के बाद B C D E F, तो दो दो का पेयर हमने दो बार पढ़ा और एक यानी कि पांच का अंतर। उसी तरह से एफ से के तक पहुंचेंगे तो एफ के बाद जी एच आई जे के, यानी यहां भी प्लस पांच है। के के बाद अब उसी तरह से अब पांच करने पर आंसर आएगा। के है तो के के बाद L M N O P, तो पी यहां पर केवल बी और सी में ही है, यानी ए हमारा आंसर नहीं हो सकता, डी नहीं हो सकता। तो अब हम दूसरा अक्षर देखेंगे सी से एच तक, तो सी है तो D E F G H, यानी यहां भी प्लस पांच है। एच के बाद आई जे के एल एम, यानी यहाँ भी पाँच है, यानी पाँच करने से हमारा आंसर आ जाएगा। एम है तो फिर पाँच, देखिए दो दो पेयर से हम लोग आगे बढ़ते हैं। मैं थोड़ा धीरे धीरे पढ़ रहा हूँ समझाने के लिए, आप इस काम को थोड़ा जल्दी जल्दी भी तेजी से कर सकते हैं। एम है तो N O P Q R, तो आर किस विकल्प में है दूसरे खाली स्थान पे, तो दोनों ही में है। तो हमें क्या करना चाहिए था, समय बचाने के लिए दूसरा खाली स्थान पे क्या आएगा हमें ये खोजना ही नहीं चाहिए था, बल्कि लास्ट वाला अक्षर खोजना चाहिए था ताकि हमारा दस सेकेंड बच सके। तो अब हम ई को खोज लेते, ई है, ई से जे की दूरी F G H I J, यानी ये भी पाँच ही है। और जे से ओ की दूरी के एल एम एन ओ, ये भी पाँच ही है, यानी पाँच से ही हमारा आंसर आएगा। ओ के बाद P Q R S T, last में टी किसमें है, तो विकल्प बी में है, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है बी। अगला प्रश्न है, ए के बदले में यहाँ पर ई आया है, कितना अंतर है, तो B C D E plus चार का। और जिसको अक्षरों की वर्णमाला अक्षरों के क्रम याद है उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है, मैं फिर बार बार बता रहा हूँ, वो डायरेक्ट ई का मतलब पाँच, ए का मतलब एक, पाँच में से एक निकाल देंगे तो चार उनका डायरेक्ट भी आ जाएगा। लेकिन मैं ये उनके लिए भी बता रहा हूँ जिन्हें वर्णमाला क्रम याद करने में दिक्कत होती है, याद नहीं किए हुए हैं, तो वो बोलकर भी छोटे छोटे दूरी के अंकों को ज्ञात कर सकते हैं। कैसे उन्हें करना है तो मैंने बताया, दो दो का पेयर बना के जल्दी जल्दी पढ़ी। ए है तो बी सी डी ई यानी प्लस चार, और ये लिखना नहीं, मन में सोच लेना। ई है तो एफ जी एच आई यानी ये भी प्लस चार है। आई है तो ओ की दूरी, आई के बाद जे के एल एम, आई है तो जे के एल एम एन ओ, यहाँ यहाँ पर प्लस छः हो गया, यानी आगे हमारा प्लस छः से आंसर आने वाला है। तो ओ के बाद P Q R S T U, यानी पहले खाली स्थान पे यू आएगा, यानी हमारा आंसर बी और डी में से कोई एक होने वाला है। तो हम दूसरे दूसरे अक्षर से सब चलते हैं, इसको हटा देते हैं, यानी इन दोनों में से हमारा आंसर होने वाला है। दूसरा अक्षर से देखते हैं, एन है तो O P Q R S T यानी प्लस छः है। अब टी से जेड की दूरी, टी है तो U V W X Y Z, ये भी प्लस छः है। तो जेड से एफ की दूरी, जेड के बाद ये वर्णमाला खत्म नहीं होगा, फिर ए से शुरू हो जाएगा, जेड के बाद A B C D E F यानी ये भी प्लस छः है। तो अब आंसर आएगा प्लस छः से ही, एफ है तो G H I J K L, तो एल है विकल्प बी में। यानी यहाँ पर आप चाहे तो वर्णमाला क्रम याद है तो आप एफ है, एफ का मतलब छः, तो छः में छः जोड़ देंगे तो बारह, बारहवां अक्षर एल होता है, ऐसे भी आप जान सकते थे। अब अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ जेड है तो यहाँ पर वाई है, यानी कह सकते हैं कि माइनस एक है। अब वाई है तो यहाँ पर एक्स है, कह सकते हैं कि माइनस एक है, तो एक्स में माइनस एक करेंगे तो क्या आएगा, यानी कहना है ये कि एक्स से ठीक पहले कौन सा अक्षर आता है, तो डब्ल्यू आता है, तो डब्ल्यू केवल एक ही विकल्प है, तो डायरेक्ट हम आगे बढ़ जाते हैं बिना इस पर रिसर्च किए हुए कि दूसरा अक्षर में क्या आएगा, तो यानी हमारा आंसर हो गया सी। अगला प्रश्न है, अब ये साफ दिख रहा है कि घटते क्रम में, जब भी घटते क्रम में रहे तो आप बाएं से दाएं ना चेक करके दाएं से बाएं चेक करेंगे तो आपको प्लस में चेक करने की सहूलियत मिल जाएगी। तो एल है तो M N O P Q, फिर से देखिए कितना समय लग रहा है एल के बाद M N O P Q यानी कि पाँच, इधर से इधर पढ़ेंगे तो प्लस पाँच, लेकिन वास्तव में ये माइनस पाँच ही है आगे बढ़ने पर, यानी कि बाएं से दाएं चलेंगे तो माइनस पाँच, दाएं से बाएं चलेंगे तो प्लस पाँच। आप मेरी बातों को समझ रहे होंगे। क्यू के बाद आर एस टी यू, यानी यहाँ पर यहाँ पर ये माइनस पाँच था, यहाँ पर ये माइनस चार हो गया। यू के बाद वी डब्ल्यू एक्स, यानी यहाँ पे माइनस तीन हो गया। एक्स के बाद वाई जेड, यहाँ पे माइनस दो हो गया। तो दो तीन चार पाँच, यानी कि हमारा माइनस छः से आंसर आएगा। यानी एल में से छः घटाना है। अगर वर्णमाला क्रम याद है तो एल का मतलब होता है बारह, बारह में से छः निकालेंगे छः, छः का मतलब होता है एफ, हमारा आंसर हो जाएगा ए। अगर आप विकल्प से चेक करना चाहते हैं तो प्लस से चेक कर सकते हैं, यानी ये आपको चेक करना होगा कि ई में छः जोड़ने से एल आ रहा है या एच में छः जोड़ने से एल आ रहा है कि जी में छः जोड़ने से एल आ रहा है कि एफ में छः जोड़ने से आ रहा है। तो आप चेक करेंगे तो आपको पता है एफ से अगर छः जोड़िए, एफ के बाद G H I J K L, यानी एफ से छः बढ़ने पर एल आ जा रहा है, यानी हमारा ए आंसर इस तरह से भी सही है। जिसको जो अच्छा लगा उस तरीके से चेक कर सकता है। ज़्यादा बेहतर होगा कि आप वर्णमाला के सभी अक्षरों का क्रम याद कर लें, क्योंकि इसके आधार पर कई चैप्टर होते हैं, कोडिंग डिकोडिंग, समरूपता और वर्णमाला क्रमांक, ऐसे कई चैप्टर हैं जो कि आपको वर्णमाला क्रम याद रहने पर ही आपको स्पीड मिल पाएगा। तो इस प्रश्न में देखिए क्या है, तो डी है तो ई एफ यानी प्लस दो, एफ है तो जी एच आई यानी प्लस तीन हो गया, आई के बाद जे के एल एम प्लस चार हो गया, यानी अब प्लस पाँच से हमारा आंसर आ जाएगा। एम है तो एन ओ पी क्यू यानी आंसर हो गया बी। सॉरी, यहाँ फिर से चेक करते हैं हम। डी है तो ई एफ प्लस दो, एफ है तो जी एच आई प्लस तीन, आई है तो जे के एल एम प्लस चार, प्लस पाँच से आंसर आने वाला एम है तो N O P Q R, हमारा आंसर सी होगा। हमने गलती कर दिया था, चार ही पढ़ा था।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से इधर कर रहे हैं हम, जब भी माइनस में रहे तो आप बाएं से दाएं चलिए, आपको प्लस में पढ़ने का, पढ़ने से बहुत ही आराम महसूस होगा। क्यू है तो क्यू के बाद R S, R S T, R S T U, दो दो के पेयर में पढ़े तो क्यू के बाद आर एस टी यू यानी माइनस चार। यू है तो V W X Y Z यानी यहाँ पर हो गया पाँच, यानी यहाँ पर पाँच है, यहाँ पे चार है, तो यहाँ पर तीन होगा और यहाँ पर दो होगा, यानी एल में दो जोड़ देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। यानी एल है तो एल है तो एम एन, अब दो के बाद तीन बढ़ेगा तो एन के बाद ओ पी क्यू, यानी हमारा आंसर हो जाएगा एन। या डायरेक्ट आप समझ सकते हैं कि अब या तो क्यू का मतलब होता है सत्रह, सत्रह में से आप तीन घटा दीजिए तो हो जाएगा चौदह, चौदहवां अक्षर होता है एन। अगला प्रश्न है, अब इसमें देखिए वर्णमाला घट बढ़ रहा है, जब वर्णमाला घटे बढ़े तो इसका मतलब जिग जैग रहा है तो एक छोड़ के हो सकता है। जैसे इसमें है के के बाद एल, एल के बाद एम, एम के बाद एक छोड़ कर एन होगा, यानी कि जो प्रश्न पूछ रहा है उससे वो कूद जाएगा, यानी इससे हमारा आंसर नहीं मिला तो हम अगले से सम से चलेंगे तो सम पे पहुंचेंगे। जे है तो आई माइनस में है, तो यानी कि हम इधर से इधर पढ़ ले तो अच्छा लगेगा। आई है तो जे यानी माइनस एक, अब माइनस एक, अब इससे इधर अब करेंगे, आई में माइनस एक करेंगे तो एच होगा, यानी आई से ठीक पहले क्या आता है एच, यानी यहाँ पर आप एच लिख कर देख सकते हैं, एच, एच है तो आई, आई है तो जे, सही है। अब इसमें देखते हैं बी है तो सी डी ई प्लस तीन है, ई है तो F G H I plus चार है, आई के बाद J K L M N O P Q R S बहुत ज़्यादा बढ़ गया, अब समझ में नहीं आ रहा है। इस प्रश्न को थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। कभी-कभी हो सकता है कि परीक्षा हाल में कोई प्रश्न अगर कठिन समझ में आए तो ज़्यादा अच्छा होगा कि उस प्रश्न पे समय नुकसान के करने के उसके बदले में हो सकता है उतने ही समय में आप चार प्रश्न सही कर ले जाएं, और कोई प्रश्न पे ज़्यादा समय देकर भी अगर उसे गलत करते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो जाता है। इसलिए किसी प्रश्न में उलझना नहीं चाहिए, अगर लग जाता है तो ठीक, नहीं लगता है तो सारा प्रश्न परीक्षा हाल में करने के लिए नहीं होता है, बल्कि कुछ प्रश्न छोड़ने के लिए भी होता है। और इसके माध्यम से ये चेक किया जाता है कि क्या विद्यार्थी चतुर या चालाक है या नहीं, या अपना वो समय गंवाता है एक ही प्रश्न पे, या उसका उपयोग किसी अन्य प्रश्न में अच्छी तरीके से करता है। तो आइए देखते हैं इसका हल। बी है दूसरा, दूसरे नंबर पे आने वाला अक्षर, तो बी दूसरे नंबर पे आने वाला अक्षर है, तो इसमें जोड़ा गया है प्लस एक, तो ये हो गया तीन। तो बी में तीन यानी कि दो में तीन जोड़ेंगे तो दो तीन पाँच, पांचवा अक्षर है ई। अब ई है पांचवा अक्षर, तो इस बार इसमें से माइनस एक किया जाएगा, यानी हो जाएगा चार। तो ई में चार जोड़ेंगे, यानी कि ई का मतलब पाँच में चार जोड़ेंगे तो नौ, नौ आ गया। अब अगला अक्षर कैसे आएगा, तो अब एक बार प्लस एक, एक बार एक माइनस एक, तो उसी आई में अब इस बार माइनस एक किए थे तो अब प्लस एक करेंगे तो नौ एक दस, यानी आई में दस जोड़ना है, यानी आई का मतलब नौ, नौ में दस जोड़ना है तो हमारा हो जाएगा कितना, उन्नीस, तो उन्नीसवां अक्षर एस है ही। अब एस है उन्नीसवां अक्षर, तो इस बार माइनस करने का नंबर है कितना, एक नंबर, तो हो जाएगा अट्ठारह। तो एस में अट्ठारह जोड़ने पर क्या होगा, तो एस का मतलब उन्नीस, उन्नीस में अट्ठारह जोड़ेंगे तो सैंतीस, तो सैंतीस तो वर्णमाला क्रम में अक्षर ही नहीं होते, छब्बीस ही अक्षर होते हैं। तो छब्बीस के बाद फिर से वर्णमाला क्रम शुरू हो जाता है, तो छब्बीस दस छत्तीस एक सैंतीस, यानी कि ग्यारह बढ़ना पड़ेगा। तो ग्यारह बढ़ने का मतलब के आ जाएगा, ग्यारहवां अक्षर के होता है। तो अब ग्यारहवां अक्षर के होता है तो ग्यारह में अब माइनस एक हुआ तो अब ग्यारह में प्लस एक होगा, तो ग्यारह एक बारह, यानी ग्यारह के में बारह जोड़ने पर हमारा आंसर प्राप्त होगा। तो ग्यारह एक बारह, बारह नंबर जोड़ेंगे, के का मतलब ग्यारह, ग्यारह में बारह बारह जोड़ेंगे तो तेईस आएगा, तो तेईसवां अक्षर होता है डब्ल्यू, तो हमारा आंसर हो जाएगा ए। जिसको दिक्कत होगा इस प्रश्न में कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, क्योंकि दिक्कत हो भी सकता है, या कोशिश करेगा इस वीडियो को दोबारा इस प्रश्न को देखिएगा, शायद समझ में आ जाए। तो दोस्तों आज का मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को थोड़ा सा लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि कभी-कभी बीच-बीच में मैं धांसू ट्रिक्स भी आपके लिए स्पेशली लाता रहता हूँ। धन्यवाद दोस्तों। और आज के इस वीडियो के स्पॉन्सर थे प्रदीप कुमार।